आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने फोन से माउस को कनेक्ट कैसे कर सकते हैं और फिर उसे कैसे यूज कर सकते हैं तो आईए आज की इस वीडियो में जानते हैं तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास एक USB माउस है और अगर आप इसे कनेक्ट करना चाहते हैं अगर आपके पास भी है USB माउस तो आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से पर उसके लिए आपको यहाँ पर एक चाहिए OTG इस तरह की एक OTG मिल जाएगी आपको mobile shop पर 30-40 रुपे में पर आपको ध्यान रखना है अगर आपके पास कोई C-type phone है तो आपको C-type OTG purchase करनी है कुछ इस तरह की तो आप इन दोना में difference देख सकते हैं तो ये था इन में difference जो भी आपका phone है आप उस तरह की OTG purchase कर लीजिए और OTG को purchase करने के बाद आपको अपने phone में चेक करना है अगर आपके phone में OTG का option दे रखा है तो आप अपने phone में OTG चालू कर लीजिए अगर आपके पास कोई Vivo, Oppo, Realme का phone है तो आपको OTG चालू करनी पड़ेगी अगर आपके पास कोई MI Samsung का phone है तो आपको उसमें already OTG on मिल जाती है तो यहाँ पर हमारे पास एक Vivo का phone है तो इसमें हम settings को open करके OTG को on कर लेते हैं अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलता है option तो आप अपने phone में more settings या फिर additional settings में जाकर check कर सकते हैं आपको मिल जाएगा OTG connection के नाम से तो OTG पर हम touch कर लेते हैं उसके बाद इसे on कर लेते हैं इस तरह से अब यहाँ पर आपने जो भी OTG purchase की है उसे अपने phone में लगा दीजिए जिस port से आप charging करते हैं आपको उसी में यह लगा देनी है इस तरह से तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपने लगा दिया है तो अब आपको OTG में अपने USB माउस की जो USB होती है यानि कि इसे आपको इसमें connect करना है यानि कि इसमें लगा दीजिए इस तरह से और उसके बाद आप देख सकते हैं आपके फोन में ऊपर शो हो जाएगा माउस connected अब यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं माउस को जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे फोन में ये माउस वर्क करने लग गया है हम इसे आसानी से यूज कर सकते हैं जहाँ पर हम इसे टच करेंग यह उस हिसाब से चलने लग जाएगा तो इस तरह से आप अपने फोन से माउस को कनेक्ट कर सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें